नमस्कार। बहुत से जनों का नेचर क्या होता है, चार पांच जने बैठे हैं, कहीं बहस चल रही है, तो क्या करते हैं, बहस बहस में झगड़ने लग जाते हैं एक दूसरे से। क्या आपके साथ में तो ऐसा नहीं होता है? बहस करें, debate करें, फेयर debate करें, फेयर बहस करें, किसी मुद्दे पे बात करें, बहस करते करते झगड़ नहीं जाना। अधिकतर लोग बहस करते करते एक दूसरे की ऐसी बातें हो जाती है या कुछ ऐसा टेंस पैदा हो जाता है, उसे झगड़ने लग जाते हैं बहस के दौरान ही। फेयर बहस करना बहुत ही अच्छी बात है, वेरी गुड। बहस करते हैं तो आप नई नई चीज़ें निकल के आती है, नया नॉलेज निकल के आता है और नई ऐसी चीज़ें होती है जो आपको पता नहीं होती, वो उस बहस के दौरान निकल के आती है। बहस करनी चाहिए नो डाउट, लेकिन बहस के दौरान झगड़े नहीं। बहुत से जने बहस के दौरान झगड़ जाते हैं, लड़ाई करने लग जाते हैं। अगर आप भी ऐसा करते हो ना तो ये चार बातें हैं ना आपको ध्यान रखनी होगी बहस के वक्त। आप किसी से बहस कर रहे हो तो ये चार बातें याद रखना। अगर आप भी बात बात पर बहस पर किसी से झगड़ने लग जाते हो ना तो ये चार बातें आपको याद रखनी होगी। नंबर वन, आप किसी से बहस कर रहे हो, आप दोनों की आवाज़ अगर तेज है, वो भी तेज बोल रहा हूँ, आप भी तेज बोल रहे हो, ऐसा नहीं वैसा नहीं। अगर सामने वाले की आवाज़ तेज है ना तो अपनी आवाज़ धीमे कर ले, स्लो कर ले। आप दोनों की बातें आपस में टकरा जाएगी और आप सुन नहीं पाओगे। अगर सामने वाला बोल तेज बोल रहा है तो आप धीमा बोले, और अगर आप दोनों तेज बोलोगे ना तो हो सकता है तेज तेज में आप दोनों की गुत्थम गुत्था नहीं हो जाए। ऐसा कभी मत करना। दूसरे की बात को समझने की कोशिश करें। आप भी अपनी बात रख रहे हो, वो भी अपनी बात रख रहा है। हो सकता है कि किसी बात पर आप गलत हो या हो सकता है आप किसी बात पर सही हो, लेकिन एक बात ध्यान रखना, बहस के दौरान, debate के दौरान सामने वाला क्या बात कर रहा है उसको समझने की कोशिश करें, उसको सुने, समझे और फिर उस बात का रिप्लाई दे। वो बात क्या कह रहा है और आप क्या समझ रहे हो और आप जल्दी जल्दी में उसको रिप्लाई दे रहे हो और बिना बात के जिसको सेंस नहीं उस बात का आप रिप्लाई दे रहे हो, ऐसा ना करें। पहले सामने वाले की बात को समझे, उसका व्यू ऑफ पॉइंट समझे कि वो कहना क्या चाह रहा है, फिर आप अपना रिप्लाई दें उसके अगेंस्ट में, उसकी बात का आप रिप्लाई दें। जब सामने वाले की बात ही आप नहीं समझोगे, सामने वाला कहना क्या चाह रहा है आप नहीं समझोगे, तो फिर आप उसकी बात का रिप्लाई क्या दोगे? आप तो गलत रिप्लाई दोगे। बहस के दौरान अधिकतर लोग यही होते हैं, फिर गलत रिप्लाई देते हैं, फिर वो तेज बोलते हैं, फिर ये तेज बोलते हैं, फिर लड़ाई शुरू हो जाती है। थर्ड, बोलने से पहले सोचे। आप दोनों की बहस चल रही है किसी मुद्दे को लेकर, दोनों एक दूसरे हॉट टॉकिंग हो रही है, लेकिन ध्यान रखना आप कुछ बोल रहे हो उससे पहले सोचना। कभी कभी जल्दबाजी में क्या होता है, बहस के दौरान कुछ गाली गलौज या कुछ एक उल्टे सीधे वर्ड निकल जाते हैं।
अगर आपसे बहस के दौरान गाली गलौज या उल्टे सीधे वर्ड निकल गए ना, तो सामने वाला उस वर्ड को पकड़ लेता है और बस वो वर्ड को पकड़ लेता है और आपकी लड़ाई और सामने वाला की और आपकी लड़ाई शुरू हो जाती है। बहस के दौरान सबसे बढ़िया बात यह रखनी है कि आपको मुंह से कोई गलत बात नहीं निकालनी। जल्दबाजी में बहस ना करें, बहस करें, सोचे समझे, तर्क पकड़े और तर्क के साथ में जवाब दें। अगर आप जल्दबाजी में बहस करोगे ना तो कुछ न कुछ आपके मुंह से गलत जरूर निकलेगा और गलत निकला तो सामने वालों को बुरा लगेगा और सामने वालों को बुरा लगेगा तो फिर आप दोनों गुत्थम गुत्था हो जाओगे, लड़ाई हो जाएगी। वो बहस एक लड़ाई में तब्दील हो जाएगी। आपने कितनी बार देखा होगा टीवी debate जब होती है ना, टीवी जो एंकर debate करते हैं दूसरे एक दूसरे लिए, वो खुद भी लड़ा जाते हैं, बात बात में हॉट एक्सचेंज बात हो जाती। तो यही है, मुंह से गलत बात न निकालें। फोर्थ, किसी समस्या का समाधान खोजने की कोशिश करें। आप बहस के दौरान आपने किसी एक टॉपिक को लिया है तो उस टॉपिक की समस्या क्या है, प्रॉब्लम क्या है, उसको हल खोजने की कोशिश करें। यूं नहीं कि उस बात को लंबे लंबे खींचता जाए। कोई भी समस्या आपके सामने आई तो आप चार पांच जने debate कर रहे हैं तो उसका हल ढूंढे, उसका सॉल्यूशन ढूंढे। हर जगह सर्च करेंगे इसका क्या सॉल्यूशन हो सक-, हो सकता है, इस काम को कैसे निपटाया जा सकता है। यूं नहीं कि आप बहस के दौरान बस अपनी बातें कहते जाए, जो समस्या है वो तो ऐसी रह जाए, नहीं, उस समस्या पर अपना ध्यान केंद्रित करें और उस समस्या को सोल्व करने की कोशिश करें। ये चार बातें अगर आप याद रखोगे ना बहस के दौरान तो आपकी भी कभी किसी से लड़ाई नहीं होगी। वरना आप बहस के दौरान जब जब बहस होगी ना आप लड़ाई कर लोगे। कहीं पे भी ध्यान रखना, debate हो या कहीं पे भी हो या आप वाद विवाद कर रहे हो या कई चार जनों के बीच में भी बहस कर रहे हो ना, तो ये चार बातें याद रखना। बहस के दौरान आपकी जो कोई भी बात रखोगे ना, आपकी बात प्रभावशाली होगी, सभी लोग आपको सुनेंगे और कभी भी लड़ाई नहीं होगी।